नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news। यहाँ पर लगातार महाराष्ट्र में जो है महाराष्ट्र की राजनीति में उथल-पुथल बनी हुई है और ये अभी तक थमने का नाम नहीं ले रही। और ये उथल-पुथल 2 जुलाई को तब शुरू हुई थी जब अजीत पवार एनसीपी के दो गुट करके बीजेपी के साथ शामिल हो गए थे और उप मुख्यमंत्री की उन्होंने शपथ ली थी, जहां शिंदे और उनके विधायक पिछले कई महीनों से इंतजार कर रहे हैं कि उनको मंत्री पद दिया जाए, जिसके लिए लगातार बगावत भी हो रही थी। लेकिन यहां पे क्या देखा गया, यहां पे तुरंत अजीत को मुख्यमंत्री पद बना, अ, अ, मुख्य मुख्यमंत्री पद सौंप दिया गया और वहां पर उनके विधायकों को मंत्री पद सौंप दिए गए। और अब जिसके बाद से देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं शिंदे की कुर्सी खतरे में आ गई है। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर क्या निकल के आ रही है कि यहाँ पर uddhav thackeray और अजीत पवार आपस में मुलाकात करते हैं और यह मुलाकात उस समय हो रही है जब एनसीपी दो गुटों में बट चुकी है, जहां विपक्ष जो है अपना अलायंस बनाकर एनडीए के खिलाफ लड़ने को तैयार है 2024 के लिए। और इस बीच जहां महाराष्ट्र में इतना उथल-पुथल चल रहा है और इस बीच इन दोनों नेताओं की मुलाकात होती है। आखिर इन दोनों की नेताओं की क्या बात हुई है वो तो अभी सामने नहीं आया है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे ऐसा लगता है कि अब अजीत पवार जो है एक बड़ा गेम यहाँ जो है खेलना चाहते हैं और uddhav thackeray का मन कहीं ना कहीं अब लग रहा है कि ऐसा कि वो बीजेपी में आए, क्योंकि ऐसा देखा गया कि जब अजीत पवार ने पाला बदला तो उस तरह उस, उस समय जो है उद्धव ने एक शब्द जो है नहीं बोला, ना ही शरद पवार के सपोर्ट में बोला और ना ही अजीत पवार के खिलाफ में बोला। और देखा गया तो आधे से ज़्यादा शिवसेना जो uddhav thackeray की जो गुट शिवसेना का माना जाता है वो पूरी तरीके से इस मामले पे शांत रहा और किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं दी गई। और अब इन दोनों नेताओं का मिलना कहीं ना कहीं अहम माना जा रहा है कि महाराष्ट्र में फिर दोबारा कोई बड़ा बदलाव यहाँ पर देखा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर तैयारी चल रही है 2024 की। अलायंस यहाँ पर जो है हो चुका है, 26 दलों का अलायंस हुआ जिसका नाम इंडिया दिया गया और फिर उसके बाद एनडीए की बड़ी बैठक होती है और मानसून सत्र भी आने वाला है। 2024 का चुनाव कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए मुश्किल बनता हुआ जा रहा है। तो बीजेपी चाह रही है कि जल्द से जल्द कई नेताओं को जोड़ा जाए। पहले बीजेपी ने अजीत पवार के लिए गेम खेला और अब अजीत पवार जो है uddhav thackeray के लिए गेम खेल सकते हैं और महाराष्ट्र की राजनीति में कहीं ना कहीं बड़ा कदम वो अब और नया चल सकते हैं और जिससे देखा जाएगा कि शरद पवार पूरी तरीके से अकेले पड़ जाएंगे। महाविकास आघाड़ी में कांग्रेस देखा जाए तो शांत है और अब uddhav thackeray के सुर भी जो हैं बदले बदले नजर आ रहे हैं, उनके मंत्री भी अब शांत बैठे हैं। और इस बीच ये जो मीटिंग हुई है इन दोनों नेताओं की, ये कहीं ना कहीं संकेत देते हैं कि बीजेपी फिर दोबारा महाराष्ट्र में एक बड़ा गेम खेलने के लिए अपने आप को तैयार कर रही है। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।